बास्सा 11 और नावल्टी 11 के बीचे क्वाइटर फाइनल का मुकाबला खिला जाएगा बास्सा 11 पहले बल्ले बाजी करें स्ट्राइक के पिंटू बढ़िया बॉल चड़ बेशे की हुई एक रन बहुत ही बड़ा मुकाबला दोनों हुई टीमेश टारों से भरी हुई पर चले गेंदबास साहिल के लिए एक और बहुतरीन बॉल अंदर जेकी हुई लेक बाई का एक रन पिंटू आ जाएंगे बढ़िया बॉल क्या बहुतरीन पेस से डॉट कराया समझ नहीं पाए पिंटू बढ़िया शॉट फिंटू एक रन तो पेजी से लेंगे दूसरे की दरब देखेंगे रन आउट का मौकाब अच्छी रनिंग पहुँच जाएंगे बहुत ही बेसरीन गेंदबाजी कर रहे है नावल्टी के गेंदबाज नहीं लाओगा बढ़िया शॉट फिंटू की फिल्डर है वहाँ पे और अच्छा प्यास दन बचाते हुए एक रन से संतुष्टू ना पड़ेगा साहिल को ज्यादा देर आप खामोस नहीं रख सकते हैं बढ़िया शॉट केला है अलक्यातो से एक रन से संतुष्टू ना पड़ेगा एक और छे रन दूसरा होगा लेकर आए से साहिल साहिल लेफटी बढ़ा नाम टेनिस क्रिकेट का और यहाँ शॉट सामने की तरफ केला है यकीनन चौका मिलना चाहिए गोली शॉट है और चार रन मिलेंगे क्या आप बहतरी शॉट थोड़ा नाराज होते हुए कीपर वहा हाँ पर नाराज होते हुए इम्राण काड़ियों से यहां पर लोग आ रहा है मैच देखने भर भर के यहां पर टिकेट विके हैं कि साइकलों से लोग आ रहे हैं यह थोड़ा लेट हो गएसे मैच देखने के लिए फिर चले सैफ साहिल के लिए बढ़िया शॉट अवान बॉल है पिंटु आगा है स्ट्राइक पे बढ़िया शॉट फिल्डर है वहाँ पे एकी रण मिलेगा फिर चले सैफ साहिल के लिए साहिल तयार ते चक्का लगाने के लिए क्या पहत्रीन चक्का लगाया है साहिल ने काफी खतरनाक बल्ले बास साहिल पहला चक्का आगिया है बास साहिल 11 के लिए साहिल के बल्ले से काफी पहत्रीन यहाँ पे शुरुआत दी है फिर चले सेफ काफी आकरमक मालूम पढ़ा है साहिल एक और बढ़िया शॉट रन मिलने चाहिए वहाँ पे इस फील्ड जिसके चलते हैं यहाँ पे दो रन और थ्रो भाई कल क्या मिलेगा अच्छा बैक फिर चले सेफ साहिल के लिए बढ़िया शॉट पसा लिया लगबाग में प्लियर थोड़ा वहाँ पे सुष्ट नदर आ रहे हैं एक ही रन मिलेगा ओवर की समाप्ती ओवर 21 रन तीस रा उवर लेकर आए करन नावल्टी से नावल्टी टीम से सामना करेंगा साहिल बास साहिल एवन के बढ़िया शॉट है क्या बेतरी नपिक किये साहिल ने और कजब का छका लगाते हुए साहिल लेफटी बहुत ही तगड़े फॉर्म में नदर आ रहे हैं आपे सुरुआत कर दिये छकों से काफी खतरना कंदास से बल्ले वाजी कर रहे हैं फिर से चले गिनबाज बढ़िया शॉट सामने मिला के मार रहा है रग मिलेगा सिर्फ एक श्ट्राइक पर आ जाएंगे पिंटू बहुत ही चबरतस मुकाबला बढ़िया बॉल पेस के साथ डॉट कराते हुए गिनबाज नावेल्टी के फिर चले गिनबाज करन पिंटू के लिए बोल्ड कर दिया है यहां पे पिंटू को जाना होगा बहुत ही बड़ा विकेट काफी अच्छी इनबाजी करन करन नाखुस होंगे पिंटू अपने आप से फाहद भाई आया है यह यूपी के लिए खेल चुके हैं बहुत ही बड़ा नाम है इनका आज खेलेंगे बाकसा 11 के लिए फेल्जी प्लियर पे क्या खतरनाख चक्का लगाया है प्रणजी प्लियर है यह और काफी पड़ी शॉट लगाते हैं क्या खतरनाक अंदास से बल्लेवाजी कर रहें चले करन अखाहद भाई के लिए फिर से एक और बेतरी शॉट रन आउट का मौका मगर अच्छी रनिंग पहुच जाएंगे तीन उवर समाप्त 36 रन चौथा हुआ लेकर आए जू बैर सामना करेंगे साहिल लेफटी पनिया शॉट खेला है फिल्डर है वहाँ पे अच्छी फिल्ड एकी रन मिलेगा फाहद यूपी के लिए खेल चुके हैं काफी बड़े प्लियर बहुत हवाँ में है मौका बड़ा है बहुत ही बड़ी सफलता होगे गर कैश पकड़ेंगे ये बढ़ी बड़ा कैश बहुत ही बड़ा विकेट जाना होगा फाहद को वापसी किये यहाँ पे नावेल्टी लेवेन ने पहली यहाँ पे दूसरी सफलता दिलाई जुबैर ने काफी खुस नावेल्टी रूदर आ गया है फाहद की जगेले ने बहुत ही बड़ा नाम रूदर पहली बॉल पर रिवर्स खेला है क्या खुबसूरत खेला है साहिल काफी अच्छी ले में नदर आ रहे हैं खेलना होगा साहिल को चोटी बॉल है और अच्छा प्रियास बगर नाखुस फिर चले जुबैर साहिल के लिए बढ़िया शॉट इतनी शॉट मगर रम भी लेंगे फिर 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 रूदर बहुत बड़े बल्लेवाज रिवर्स केलना चाहते है और गोल्ड कर दिया है जुबैर ने क्या गजब का एग्रेसान है वहाँ पे जुबैर का बहुत ही बड़ा विकेट जाना होगा रूदर को चाहर वर्स हमापत हुए फिर चले साहिल के लिए हैरी बढ़िया बॉल छोटी बॉल मगर उसको फुल टोल नहीं दिला पाए रहे एक एरन में डोह राता है बल्ले बाजी करने एहरी चले रोहित बहदुर के लिए बढ़्या बॉल वजब की बॉल लहराती हुई फिर चले है रोह dripping के लिए लहराते बगिन बाजी कर रहे है एक और लहराती बॉल मगर उसको अच्छा पिक किया है काफी हाई गई है फिल्डर है वहाँ पर देखना होगा बढ़ या कै जाना होगा एक और सफलता है यहाँ पर पूरी तरीके तास के पत्तों की तरह बिखर चुकी है यहाँ पर बास सा 11 क्या कोई करिस्मा होना अभी बा सब्सक्ति बड़ा मंच तैयार है और आज इस मंच पे लामा के रनों की जरूरत है है हैरी नावेल्टी के लिए का खदलनाक के इंदबाजी कर रहे है क्या लामबा यहां से वापसी कराएंगे अपने टीम बास सा 11 को पर या बॉल एक और बॉल कजब के इंदबाजी कर रह अब फोर्दार अपी लिए आपर कीपर कैच की वाइड बॉल वहां पर देदी अमपार देंगे फिर चले हैरी लामा के लिए बढ़िया शॉर्ट है लामा ने बता दिया है अभी मैच में बहुत जान है क्योंकि अभी तो मैं आया हूँ और अभी तो मेरी आदिसी पारी यहां पर बाकी है गजब के छक्के लगाते हुए लामा पांच ओवर की दमपती पांच ओवर 51 रंज छठा ओवर लेकर आए सैफ सामना करेंगे साहिल बढ़िया शॉर्ट फुल बॉल टोल दिलाया है साहिल ने गजब का छक्का लगाते हुए साहिल फिर चले सैफ साहिल तैयार बढ़िया शॉर्ट के लाया है फिल्डर है वहाँ पर अच्छी फिर चले गिनबाश साहिल के लिए बढ़िया बॉल है बेटरीन पिक किया है साहिल ने रन मिलेंगे अधरी यह गया है अधर वाला बढ़िया आपी खतरनाग मैश हो रहा है यहां पर फिर चले सैफ लांबा के लिए बढ़िया शॉर्ट खेला है फिर चले सैफ साहिल के लिए बढ़िया शॉर्ट साहिल के लिए बढ़िया शॉर्ट लगाने के लिए क्या पहत्रीन चक्का मारा हैं मिला के साहिल ने गजब की शॉर्ट च्छे ओवर की समापती सतर रन च्छे ओवर सतर रन साथ वह बल्ले कराएं जो बहर सामना करेंगे लांबा बहुत ही बड़े बल्ले बाज लांबा यह सिर्फ के इन बाजों को छक्के में डील करना जानते हैं खतरनाक बल्ले बाज बड़िया शॉर्ट जैसा मैंने का यह सिर्फ छक्के में डील करना चाहते हैं कि इन बाजों को क्या खतरनाक चक्का लगाते हुए लांबा बहुत ही उम्दा बल्ले बाल लामबा आज बड़ा मंच और बड़े मंच के बड़े प्लेयर लामबा आज यहाँ पे अपनी धाग जमाते हुए पूरी तरीके से तास के पत्तों की तरह बिखर गई थी पास्ता 11 और और क्या बेथरीन पारी यहां पे साहिल और लांबा खेलते उए फिर से एक और क्या खुब्शूरत शक्का लगाया है बता दिया है लामा ने मंच कोई भी ओ नाम मेरा जी होगा लांबा के लिए बड़ीया शॉर्ट क्या बहतरीन छक्का लगाया है लामबा ने गजब का यहां पे किरकट देखने को मिल रहा है 7 over 95 run 7 over 95 run 8 hour लेकर आँ है हैरी सामना करेंगे साहिल लेफ्टी बड़ीया शॉर्ट क्या बहतरीन लगाया है शॉर्ट देखना है गजब का है वहाँ पर विकेड यहाँ पर जाना होगा अपने सभी यूट्यूब चैनल जो भी है हमारे लतीव गाजी जी का उनको पॉलो करें लाइक जरूर करें और वीडियो बहुत मेहनत से बना रहे हैं काफी तेज धूबे उसके बाद धूब में ख़ड़ें लतीव भाई हमारे बहुत किर्किट पे धियान दे रहे हैं और आप लोग उनके चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर दरें थाइंक्यों मेरे भाई बहुत-बहुत शुक्री आपका सपोर्ट टरने के लिए पुराने च्षावल हैं सब्बू भाई जैसा मैं जानता हूं काफी चवर्दस चक्के लगाते थे एक टाइम में कि आज दी वही लैबर करार है देखना होगा बढ़िया शॉर्ट रन मिलेगा एक स्ट्राइक पर आज ये लांबा मना किया वहाँ पर चले भैरी लांबा के लिए लांबा तयार पढ़िया शॉर्ट लगाई ये देखना होगा वहाँ पर अच्छी फील्ड और वहाँ पर नो बॉल और बढ़िया रनिंग लांबा की प्री हीट यहाँ पर लांबा तयार प्री हीट के लिए प्री हीट हो और सामने लांबा हो तो छक्का ही दिखेगा गजब का खिलाड़ी है ये गजब की ताकत है वन मैन आर्मी बन चुके हैं यहाँ पर लांबा बास्टा 11 के लिए क्या एक आतिसी पारी खेलते हुए कप्तान आलिम भई बहुत ही खुस होंगे इस पारी से प्रीर चले गजबाज लांबा के लिए लांबा हो बल्ले बाज तो देहसत तो होगी गजबाजों के अंदर क्या गजब की यहाँ पर बल्ले बाजी कर रहे हैं लांबा वन मैन आर्मी बने हुए हैं अपनी टीम के लिए पढ़िया बॉल फ्लोवर बॉल यहाँ पे सोड़ा लड़कला आते हुए क्योंकि धूब बहुत तेज है गर्मी बहुत तेज है यह हमारे स्कोरर हैं जो इस टूनावेंट में लाइव स्कोरिंग कर रहे हैं क्रिक हीरो ते इसको कर रहे हमारे वामिक भाई बहुत ही मेहनत कर रहे हैं सारी लाइव स्कोरिंग पूरे वर्ड में दिखाते हैं तो वामिक भाई कितना टार्गेट दिया यहां पर बताईए इसमें का पीछा करने उतरी हैं आवेल्टी बाससा 11 से पहला उबर लेकर आएं काफी एक्सपिरियंस गेंद बाज सेव काफी धाक एन की टेनिस के टेट में सामना करेंगे इमरान बढ़िया खेला है अलके हाथों से एक रंग से ही संतुष्टो ना पड़ेगा इस ट्राइक पे आजाएंगे माज उभरते हुए इस्टार प्लेयर माज खेला है अलके हाथों से काफी क्लासी बल्ले बाज है माज इमरान काफी लंबे लंबे छक्के लगाने के लिए जाने जाते हैं मगर सिव ने कहा आप छक्के लगाने के लिए जाने जाते हैं तो मैं गेनबाजी करने के लिए जाना जाता हूँ क्या गजब की धारदार गेनती समन नहीं पाए इमरान और क्लीन बोल्ड हुए आज भी वही धार सिव की गेनबाजी में जो कभी सालों पहले देखने को मिल प्रतीदी गजब का experience हादी फुरकान आ गए है गजब के बल्ले बाज आए और गजब के गिनबाजी कर रहे है सिव सिंगल के साथ श्ट्राइक पर आ जाएंगे माज फिर चले सिव बोल्ड कर दिया है और कहां पर गिरा है डंडा आप देख सकते हैं कितनी दूर गिरा है वि यहां पर विकेट को तोट डाला है तो नीच वर्दस गिनबाजी कर रहे है एक और बढ़िया शॉट फसा लिया है वहां पर यह चक्का होगा यकीनन चक्का होगा बढ़िया शॉट हादी फुरकान के बल्ले से निकलता हुआ नावेल्टी 11 के लिए पहला चक्का पर चले लांबा बॉल हवा में मौका बना है रिसाब है वहाँ पर बढ़िया फिल्डर है बहतरीन कैच जाना होगा आदी फुरकान को बहुत ही बढ़िया गिनबाजी लांबा बल्ले बाजी हो या गिनबाजी हो लांबा लांबा है बहुत ही बढ़िया औल्राउंडर हर मैच में लग भग लामबा ही मेन अज़ा मैंश ले जाते हैं इसमें भी लामबा का ही मैं अज़ा के लाड़ी है का फिर ज़ लामबा बहुत ही गजब की गिंदबाजी कर रहा है लांबा समन नहीं पान है बल्ले बाज नाविल्ट 11 के काफी हाई मार्यू है और देखते हैं फिल्डर है वहाँ पे सब बुवाई मगर छे रन अमपायर का इशारा चार और 38 रन 24 बॉल पर 70 रनों की जरूरत रूद राएं के इनबाजी करने पढ़िया बॉल स्लूर बॉल टॉट कराते हुए 23 बॉले 70 रन या इस्टाइलिस्ट चका लगाया है दिखाया कुछ किया कुछ क्या घचब की शॉट है यार तारीफ होगी इस बल्ले बाज की कलाकारी वाला च्छका 22 बॉले 64 रन की जरूरत हालिम भाई लगातार चहल कदमी करते हुए और स्लूर बॉल लहराती हुई गजब की गिनबाजी कर रहे है रूद्र हारा बॉल पे 69 रनों की जरूरत फ़ाद भाई आ गया है गिनबाजी करने बढ़िया शॉड शीपी लापे बचाते हुए बढ़िया शॉड अच्छी शॉड गजब की अरूद्र है के इनबाजी करने सामना करेंगे बल्लिवाज बहुत अवाम है अब ट्रक बुलवाया आपने इसके वाटर पार्क ले जाएंगे पूरी टीम को गया इसी में लाजके बहुत आगे के लिए जो और फिलाड़ी उनको बहुत उसक्ता हुए थैंक्यू मेरे बाई बस आप लोगा प्यार ऐसे ही बना रहे हम लोग की मौपा समेशा आपके साथ सब्सक्राइब बिल्कुल बाई थैंक्यू मेरे बाई आलिम भाई बहुत ही सीनियर प्लेयर और बह काथी तफ पाईच देखना होगा बढ़िया कैश यहां फे जीच गई यहां पर बासता 11 सेमी फाइनल नहीं पहुंचती हुई बहुत ही बेद्रीन